इस वीडियो में हम देखेंगे Economics से पार्ट टू जो कि आपका बेस्ट होगा theory of demand के ऊपर। तो ध्यान से देखिएगा, सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा कि demand थ्योरी क्या है और कैसे वो रिलेटेड है, कहां-कहां से आपसे क्वेश्चंस बन सकते हैं और क्या कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको दिमाग में रखने चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, स्टडी स्मार्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों, Economics का पार्ट वन मैंने आपको दिया था कुछ दिनों पहले, जिसमें मैंने बेसिक्स बताए थे Economics में क्या-क्या होते हैं, वो भी आप देखिएगा ज़रूर, जिससे आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके अगर आपने पहले Economics नहीं पढ़ी है तो। यहाँ पे मैं बात करूँगा आपसे theory of demand के बारे में कि theory of demand से रिलेटेड क्या-क्या टॉपिक्स हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट है जो आपको समझने चाहिए, जिससे अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपका टॉपिक आता है, चाहे वो क्वेश्चन के रूप में हो चाहे ऐसे के रूप में हो, तो आप आसानी से उसे एक्सप्लेन कर सकें। और रही बात, जैसे आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें जो भी चेंजेस वगैरह दिखाते हैं, अगर आपको सही से पता नहीं है theory of demand, तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में कम आती होंगी, तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ what is demand. तो demand का मतलब क्या होता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं मांग। मांग का मतलब क्या होता है, यहाँ पे लिखा है demand is an economic principle that describes a consumer's desire and willingness and ability to pay a price for a specific good और सर्विसेज। मांग का जैसे हम मतलब समझते हैं कि किसी कंज्यूमर के टर्म में अगर हम बात करें, जैसे अगर आप कोई कंज्यूमर हैं तो अगर आप किसी भी वस्तु को खरीदने के इच्छुक हैं, मतलब आपके मन में है कि आप उस वस्तु को खरीदें, और सिर्फ इच्छा रहना ही यहाँ पे बात नहीं है कि आप इच्छुक हैं, आप कह दीजिए कि आप मर्सिडीज़ खरीदने के इच्छुक हैं और आपके पास उसको पे करने का पैसा नहीं है, तो वो मांग नहीं कहलाएगी। अगर आपको खरीदने की इच्छा है, साथ ही साथ आप उस पर्टिकुलर गुड या सर्विस, मतलब चाहे वो कोई वस्तु हो चाहे वो कोई सेवा हो, उसको पे करने में भी सक्षम हैं, तो वो कहलाएगी demand, या जिसे हम हिंदी में कहेंगे मांग। इसके कन्वर्स ट्रू नहीं होते हैं, जैसा अभी मैंने एक बताया कि आपकी इच्छा तो है लेकिन आप उसे खरीद नहीं सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आप उसे खरीद सकते हैं, मतलब आपके पास पैसा है, लेकिन अगर आपकी खरीदने की इच्छा नहीं है तो वो भी आपकी demand नहीं कहलाएगी। दोनों ही चीज़ों का होना जरूरी है, आपकी डिज़ायर भी हो, विलिंगनेस हो, आपकी डिज़ायर हो, और ये एबिलिटी हो कि आप उसका जो प्राइस है उसे आप पे कर सकें। यहाँ पे आगे भी लिखा है holding all other factors constant, मतलब ये जो परिभाषा आपको दी जा रही है ये केवल प्राइस को लेकर के दी जा रही है।
और जो बाकी फैक्टर्स होते हैं जिनके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे कि और क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं, उन सबको कांस्टेंट रखा गया है, मतलब उन सब चीज़ों को स्थिर रखा गया है। तो यहाँ पे लिखा है कि अगर और सब चीज़ों को स्थिर हम रख दें तो क्या लिखा है, an increase in the price of good और services will decrease demand and vice versa. मतलब कि अगर हम और चीज़ों को कांस्टेंट रख दें, मतलब उसमें कोई परिवर्तन ना करें, स्थिर कर दें, तो अगर हम किसी भी वस्तु की कीमत को बढ़ाते हैं तो उसकी जो मांग है वो अपने आप कम हो जाती है। और कह रहे हैं एंड वाइस वर्सा, मतलब इसका उल्टा भी सत्य होगा कि अगर आप प्राइस को कम करेंगे तो उसकी मांग क्या होगी, बढ़ जाएगी। इसे प्रैक्टिकल सेंस में हम नहीं ले सकते हैं क्योंकि जो मांग होती है ये एक आपको एक जनरल परिभाषा दी जा रही है, बाकी सारी चीज़ों को कांस्टेंट रखते हुए। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पे, ये मान लेता हूँ कोई वस्तु ए है, पहले इसकी प्राइस थी सौ रुपये की, ठीक है, सौ रुपये की एक वस्तु मिलती थी ये, तो इसको खरीदने वाले लोग थे पचास, ओके, इसे अफोर्ड कर सकते थे। इसी वस्तु की प्राइस अगर बढ़ा करके एक हज़ार कर दी गई तो अब इसे खरीदने वाले लोग पचास के पचास नहीं रहेंगे बल्कि कम हो जाएंगे। और मान लेते हैं अगर वो बीस पे आ गए, मतलब उसकी demand क्या हो गई, तीस से घट गई। फायदा होगा नुकसान होगा वो अलग बात है, लेकिन इसकी मांग क्या होगी, घट गई, क्योंकि एक हज़ार रुपये इस वस्तु के लिए सारे लोग देने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। तो यही उल्टा कॉन्सेप्ट है कि अगर आप इस सौ रुपये को कम कर दें, इसकी प्राइस को हम घटा करके सौ रुपये से पचास रुपये कर देते हैं, तो इसकी मांग बढ़ जाएगी, अस्सी लोग अब इसको खरीदने में सक्षम हो पाएंगे। तो ये आपका बताता है demand क्या होती है और इसके लॉ क्या है। लॉ के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। इससे पहले हम पढ़ते हैं क्या है टर्म यूटिलिटी, इसका मतलब क्या होता है। यहाँ पे लिखा है utility means the total satisfaction received from the consuming a good और सर्विसेज। ध्यान रखिएगा कि जब आप किसी वस्तु को उपभोग करते हैं तो उससे आपको जितना सेटिस्फैक्शन मिला हुआ है उसी का मतलब होता है यूटिलिटी। हिंदी में कहते हैं यूटिलिटी को उपयोगिता, मतलब कौन सी वस्तु कितनी उपयोगी है आपके लिए, तो उससे आपको पता चलेगा कि वो कितना सेटिस्फाई कर पा रही है आपकी डिजायर को, आपकी नीड को, तो उसको हम क्या कहते हैं, यूटिलिटी। आगे लिखा है the economic utility of good or service is important to understand because it directly influence the demand and therefore price of that good or service. मतलब जो वस्तु जितनी उपयोगी होगी उसकी demand और जो उसकी प्राइस है उसी हिसाब से उसको हम आ, आसानी से निर्धारित कर सकते हैं और आसानी से पहचान सकते हैं कि हाँ ये वस्तु बहुत उपयोगी है, मतलब इसकी प्राइस और इसकी जो demand है ये कैसे चेंज होगी अगर इसकी प्राइस में हम कम ज़्यादा करें तो। मतलब अगर एक मैं पेंसिल अगर बनाता हूँ, ठीक है, पेंसिल का काम क्या है, लिखना। अब अगर उसमें बीच में ग्रेफाइट की जो छड़ होती है उसको मैं नहीं लगाता हूँ, ग्रेफाइट की स्टिक को निकाल कर उस पेंसिल को अगर मैं बाजार में बेचूंगा तो बताइए उसकी क्या कोई उपयोगिता रहेगी।
कहने को केवल वो पेंसिल होगी लेकिन वो लिखने का काम नहीं कर पाएगी, मतलब उसकी उपयोगिता क्या होगी, शून्य, जीरो। फिर उसकी कोई demand नहीं करेगा, ठीक है, उसे कोई उसकी demand किसी को नहीं चाहिए क्योंकि उससे आप कुछ नहीं कर सकते हैं, लिखने का काम नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं केवल पेंसिल का जो ग्रेफाइट की जो स्टिक है उसको बाजार में बेचूं तो उसकी कुछ ना कुछ उपयोगिता होगी, शून्य तो नहीं होगी क्योंकि इससे आप लिखने का काम तो अभी भी कर सकते हैं, बस इसके ऊपर कवर नहीं है। तो यही होता है क्या, उपयोगिता या यूटिलिटी जिसे हम कहते हैं। हर एक गुड और सर्विस के लिए अपनी अलग-अलग होती है और हर एक पर्सन के हिसाब से भी चेंज होती रहती है। तो मेरे ख्याल से बेसिक सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम चलते हैं, लॉ ऑफ demand क्या होता है इसको पढ़ते हैं। जैसा अभी हमने पिछले पार्ट में पढ़ा कि other things being constant if the price of commodity falls its quantity demanded will rise. कि अगर और सारी चीज़ों को हम कांस्टेंट रख दें, बाकी सारे फैक्टर्स को हम कांस्टेंट रखें, केवल प्राइस को अगर लेते हैं और प्राइस में अगर हम कमोडिटी या जो भी गुड होगा उसकी प्राइस को कम करते हैं या गिराते हैं तो उसकी जो क्वांटिटी डिमांडेड होगी वो क्या होगी, ज़्यादा होगी, वो बढ़ेगी। और अगर हम प्राइस को इंक्रीज करें तो उसकी जो डिमांडेड क्वांटिटी होगी वो क्या होगी, डिक्लाइन होगी, मतलब गिरेगी। तो मतलब आपको ये समझ में आता है कि इनका आपस में क्या है, there is an inverse relationship between price and quantity demanded, कि इनके बीच में एक क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है, मतलब अगर एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा, एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। ये होता है लॉ ऑफ demand, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसका एक ग्राफ भी होता है जो आपका डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि लॉ ऑफ demand का जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है, तो आप बताएंगे डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। मतलब क्या है इसका, जैसे ग्राफ ऐसे मैं बनाता हूँ एक्स और वाई एक्सिस का, अगर एक्स एक्सिस पे मैं demand दिखाता हूँ और वाई एक्सिस पे मैं प्राइस दिखाता हूँ तो ये जो ग्राफ होगा कुछ ऐसे बनेगा, मतलब नीचे की तरफ उन्मुख होगा ये। मतलब क्या है कि जब आपकी प्राइस अधिक होगी, मतलब प्राइस मान लेते हैं अगर यहाँ पे है तो उसकी demand क्या होगी, बहुत कम होगी। प्राइस जैसे जैसे आपकी कम होती जा रही है देखिए वैसे वैसे इसकी demand क्या है, बढ़ती जाए। देखिए एक्स एक्सिस बढ़ता जा रहा है, मतलब demand बढ़ रही है कब, जब प्राइस कम हो रही है। उल्टा भी देखिए जैसे जैसे आप प्राइस को बढ़ाते जाएंगे demand आपकी क्या होगी, कम होती जाएगी। इसीलिए इसे कहते हैं डाउनवर्ड स्लोपिंग ग्राफ होता है लॉ ऑफ demand के तहत। मेरे ख्याल से ये बेसिक सी चीज आपको समझ में आई होगी। लेकिन ऐसा हर समय नहीं होता है कि आपका लॉ ऑफ demand काम करे ही, कभी-कभी इसका उल्टा भी होता है। उल्टा का मतलब क्या कि जब प्राइस बढ़ेगी तो क्वांटिटी डिमांडेड भी बढ़ेगी, और जब प्राइस कम होगी तो क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो भी कम होगी। और ऐसा कब होता है, और इसी के लिए हम इसको क्या कहते हैं, exceptions of law of demand, कि मतलब लॉ ऑफ demand का अपवाद जो है उसे हम जानते हैं।
giffen goods के रूप में। giffen goods क्या होते हैं? giffen goods आप कह सकते हैं कि लॉ ऑफ demand का क्या है, अपवाद है। इसके, इसकी खोज किसने की थी, इसे बताया किसने था? तो इस टर्म की खोज या इसको बताया था रॉबर्ट गिफिन ने। इन्होंने बताया था कि giffen goods के तहत लॉ ऑफ demand काम नहीं करता है। इसमें जब भी आप प्राइस को बढ़ाएंगे, giffen goods के लिए जब भी प्राइस बढ़ता है तो उसकी जो demand होती है वो अपने आप बढ़ जाती है, और जब भी प्राइस कम होगा तो demand अपने आप क्या हो जाती है, कम हो जाती है। मतलब लॉ ऑफ demand का ठीक उल्टा होता है। ओके, और इसका जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है, देखिए लिखा है giffen goods has upward sloping graph. मतलब क्या, जैसे भी हमने बनाया था ग्राफ किसके लिए, लॉ ऑफ demand के लिए डाउनवर्ड स्लोपिंग था, इसमें क्या होता है अपवर्ड स्लोपिंग। प्राइस अगर आपका ज़्यादा है तो demand भी उसकी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और प्राइस कम है तो demand भी कम होगी। तो ये ग्राफ इस तरीके से बनता है। मतलब ये प्राइस है और ये demand है अगर आपकी, तो प्राइस जब कम है तो demand भी कम है, प्राइस जब ज़्यादा है देखिए demand भी क्या होगी इसकी, ज़्यादा होगी। लेकिन ऐसा होगा क्यों? आप सोचिए, अगर किसी भी वस्तु की अगर आप प्राइस बढ़ाते हैं तो उसकी demand बढ़ेगी क्यों? तो उसके पीछे भी कुछ रीजन होता है। क्या वो रीजन्स होते हैं और किन किन कंडीशंस में ऐसा होता है, ये हम समझने का प्रयास करते हैं। उससे पहले देखिए क्या लिखा है, a Giffen good is typically an inferior product that does not have easily available substitutes, as a result of which the income effect dominates the substitution effect. मतलब कह रहे गिफिन जनरल, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जो बात की जा रही है वो टिपिकली जनरल मतलब हमेशा सत्य नहीं, कि ज़्यादातर वो इंफीरियर प्रोडक्ट्स होते हैं वो जो आसानी से उपलब्ध नहीं होते हैं सबके लिए। तो ऐसे केस में हम giffen goods का प्रयोग करते हैं। अब giffen goods वाली कंडीशन आपकी कब उत्पन्न होती है, देखिए यहाँ पे लिखा है, पहला तो तब होगा जब कोई नेसेसिटी गुड्स हो। नेसेसिटी गुड्स का मतलब, मतलब जिसके बिना आप रह नहीं सकते, अपना जीवन चला नहीं सकते। जैसे अगर बात की जाए, हम बात करते हैं अपने खाने पीने की, तो दाल चावल गेहूं ये सब हमारी क्या है, नेसेसिटीज़ हैं। अब जैसे ही दाम इनके बढ़ेंगे, चावल और गेहूं के दाम अगर बढ़ते हैं तो ऐसा नहीं होगा कि उसकी demand कम हो जाएगी, लोग कम खाएंगे, बल्कि लोग कभी-कभी ऐसा होता है कि इस डर से कि हाँ कल आज अगर पचास रुपये में है चावल तो कल को कहीं ये सौ रुपये में ना हो जाए, इस डर से लोग पचास रुपए वाला चावल अगर उनको दस किलो चाहिए होगा तो बीस किलो खरीद के रखेंगे, मतलब अधिक खरीद के रख लेंगे ताकि अगर आगे कीमत बढ़ेगी तो उनको ज़्यादा नुकसान ना हो। ओके, तो ये पहली कंडीशन होती है जब भी कोई नेसेसिटी गुड्स हो, ठीक है, जिसको आप छोड़ ही नहीं सकते, जो आपके लिए ज़रूरी ही ज़रूरी होता जा रहा है। फिर दूसरा आता है इग्नोरेंस। इग्नोरेंस का मतलब क्या होता है, अज्ञानता, ठीक है, मतलब जो भी आपका कंज्यूमर है वो अज्ञानी है, मतलब वो मार्केट का कभी जांच पड़ताल करता ही नहीं है कौन सी वस्तु का दाम कितना बढ़ रहा है घट रहा है, उसको कभी इस चीज़ से मतलब ही नहीं है। उसको केवल अपना क्रेडिट कार्ड देना आता है कि जो सामान खरीदा क्रेडिट कार्ड से पे किया उसने और चलता बना, उसने बिल कभी नहीं देखा कितना आ रहा है।
तो इग्नोरेंस अगर होती है, जनता या जो भी कंज्यूमर है वो जागरूक नहीं है, तो उसको कभी पता ही नहीं चलता है कि किस वस्तु की कितनी कीमत है, बढ़ रही है घट रही है, तो वो कभी वस्तु की कीमत के हिसाब से वो नहीं खरीदेगा। उसको अगर चार किलो चाहिए होगा तो आज भी वो चार किलो खरीदेगा, कल अगर उसकी कीमत बढ़ जाएगी तो भी वो चार किलो खरीदेगा, और बढ़ जाएगी तो भी वो चार किलो ही खरीदेगा, क्योंकि वो उसने कभी मार्केट को सर्च नहीं किया, कभी इस पे गया नहीं कि किस वस्तु की कीमत बढ़ रही है और घट रही है। ठीक है, फिर आते हैं तीसरी जो कंडीशन है वो होती है वॉर एंड इमरजेंसी की। मतलब in case of war and emergency, जब भी आपकी वॉर एंड इमरजेंसी की सिचुएशन आती है तब आपका लॉ ऑफ demand काम नहीं करता। आपको पता है कि अगर किसी भी देश में युद्ध हो रहा है या इमरजेंसी आ गई, भूकंप आ गया, बाढ़ आ गई, तो ऐसे केस में कौन जाता है प्राइस के ऊपर लड़ने के लिए कि नहीं भाई कल को आलू दस रुपए किलो बिक रहा था, आज तुम बीस में क्यों बेच रहे हो। उस समय तो क्या होता है कि जो जिस कीमत पे मिल रहा है सब उसको खरीदने को तैयार रहते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी उपलब्धता ही इतनी कम होती है, लोगों को अपना जीवन बचाने का ज़्यादा पड़ा होता है, पैसे उस समय नहीं देखते हैं कल कितने में था आज कितने में है। चौथा जो पॉइंट होता है giffen goods वाली जो कंडीशन होती है वो होती है लग्जरी जो गुड्स होते हैं उनके ऊपर। आपको जैसे एक बहुत अच्छा सा एग्जांपल सभी लोग देते हैं एप्पल कंपनी को लेकर के। एप्पल के मोबाइल फ़ोन हर साल महंगे हो जाते हैं और जो उनकी प्रोडक्शन होती है वो कम नहीं होती या ना तो उनकी जो सेल्स होती है कम होती है, वो अपनी सेल्स पे बरकरार ही रहते हैं। ऐसा नहीं है कि कल को एप्पल का फ़ोन चालीस हज़ार का बिक रहा था, आज सत्तर हज़ार का आ गया फ़ोन तो बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, कोई खरीदेगा नहीं, बल्कि उसको लोग और खरीदते हैं अपना लाइफ स्टाइल दिखाने के लिए कि हाँ बहुत अच्छे हैं, हम बड़े घर से हैं, हमारे पास एप्पल का फ़ोन है, एप्पल आई सेवन है हमारे पास, ठीक है, या फिर हमारे पास मर्सिडीज़ कार है, बी एम डब्ल्यू कार है। तो लग्जरी वाली जो चीज़ें होती हैं उनके कंडीशन में कभी भी आपका लॉ ऑफ demand काम नहीं करता है। जिसके पास चार मर्सिडीज़ गाड़ियां हैं वो पांचवी जब खरीदने जाएगा तो उसको ये नहीं होगा कि आपने चार तो हमको इतने में दी है, पांचवी इतने में क्यों दे रहे हैं, इतने में और होगा तो और अच्छे से खरीदेगा, चलो अभी चालीस लाख की थी पचास लाख की खरीद के लाए हैं। फिर जो आखिरी वाला पॉइंट है वो क्या है, हैबिचुएट गुड्स जो होते हैं, मतलब जिनकी आपको आदत सी पड़ गई जिससे आप छुटकारा नहीं पा सकते हैं, तो उनकी कीमत बढ़ने पर भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जितना क्वांटिटी कंज्यूम कर रहे थे उतना आज भी करेंगे क्योंकि आप उनकी आदत है। बहुत सारे लोगों जैसे चाय पीने की आदत है, तो अब चाय पीने की आदत है, अगर चाय पत्ती महंगी हो गई, दूध भी महंगा हो गया, तो उससे उनको फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो अपनी demand को कम कर लेंगे, क्योंकि उनको आदत पड़ चुकी है, वो उतना तो पियेंगे ही पियेंगे, चाहे वो दूसरे को बुरा भला कहकर ही पिएं, लेकिन वो पियेंगे उतना ही, ठीक है। तो ये जो कंडीशंस होती हैं इनके हिसाब से आपका लॉ ऑफ demand काम नहीं करता है, इसको हमेशा याद रखिएगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा।
नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं, देखते हैं कि डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand क्या होते हैं। मतलब जो आपकी demand होती है वो कौन-कौन से फैक्टर्स पे डिपेंडेंट होती है, कहाँ कहाँ पे अगर चेंज आप करेंगे तो demand में चेंज होगा। पहला है प्राइस ऑफ द कमोडिटी। ये हमने सबसे पहले ही देखा है कि अगर कभी कोई किसी वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है घटती है तो demand का उस पर इन्वर्स इफेक्ट होता है। अगर वस्तु की कीमत बढ़ रही है तो demand कम होगी, अगर कम हो रही है वस्तु की कीमत तो demand बढ़ेगी। आप giffen goods को छोड़ दीजिए तो ओके, पहला तो आपको क्लियर ही होगा। दूसरा आते हैं taste and preferences of consumers. ये इंपॉर्टेंट है क्या कि किसी भी वस्तु की जो demand होती है वो टेस्ट और प्रेफरेंस पे भी डिपेंड होती है। मतलब कि अगर आप, अगर एक एग्जांपल दूं कि अगर आप पिज़्ज़ा खाते हैं, पिज़्ज़ा खाने के शौकीन हैं, और अगर आपको डोमिनोज का पिज़्ज़ा अच्छा लगता है तो पिज़्ज़ा हट का अगर दाम कम भी होता है तो आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपको डोमिनोज का जो टेस्ट है वो ज़्यादा पसंद आता है। ठीक है, तो इससे आप भटकेंगे नहीं कि नहीं पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा तो ज़्यादा सस्ता हो गया है, हम उसमें जाके खाते हैं। क्यों? क्योंकि आप टेस्ट के ऊपर अपनी प्रेफरेंस को लाए हैं कि आपको टेस्ट इसका ज़्यादा अच्छा लगता है जो कि आपको पिज़्ज़ा हट का नहीं पसंद है। तो टेस्ट और प्रेफरेंस भी एक आपका बड़ा फैक्टर होता है किसी भी वस्तु की demand में। अगर आपका टेस्ट और प्रेफरेंस चेंज हो जाए, आज मुझे डोमिनोज का अच्छा लग रहा है तो ठीक है, प्राइस से कोई मतलब नहीं रह रहा है, कल को मुझे पिज़्ज़ा हट का अच्छा लगने लगेगा तो मैं पिज़्ज़ा हट का पिज़्ज़ा खाने लगूंगा, फिर मुझे ये नहीं फ़र्क पड़ेगा कि डोमिनोज ने अपने प्राइस कम कर दिए। क्यों? क्योंकि मुझे उसका टेस्ट पसंद आ चुका है। तो टेस्ट में अगर परिवर्तन होता है तो भी demand अपने आप ही परिवर्तित होती रहती है। तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपका इनकम का, इनकम ऑफ द पीपल. देखिए इन सबको मैंने लिखा नहीं है, ओरली आपको समझा रहा हूं, तो ध्यान से एक बार सुन भी लेंगे तो हमेशा के लिए याद हो जाएगा। इनकम ऑफ द पीपल का मतलब क्या है कि लोगों का जो आय है अगर उस पर प्रभाव पड़ता है, इनकम पे प्रभाव पड़ता है तो भी आपकी demand चेंज हो जाती है। अगर यहाँ पे ए है, मान लेते हैं कोई पर्सन है, कल तक इसकी जो एवरेज सैलरी थी मान लेते हैं बीस हज़ार थी, और इस बीस हज़ार सैलरी को अगर इसने बढ़ा करके अब कर दिया, बीस हज़ार से इसकी सैलरी बढ़ के पच्चीस हज़ार हो गई, तो जाहिर सी बात है जब इसकी सैलरी बढ़ गई, इसके पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा ये पाने लगा, तो ये वस्तुओं की demand भी पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा के हिसाब से और करेगा। और अगर इनकम कम हो करके इसकी हो गई दस हज़ार, तो अब पहले जितना वो बीस हज़ार रुपये में खर्च करता था उससे कम खर्च करेगा, थोड़ा बचा बचा करके खर्च करेगा, तो demand अपने आप ही कम हो जाएगी। किसी एक वस्तु को लेकर के भी आप कर सकते हैं, या फिर आपको जैसा मैंने जनरल सेंस में समझाया ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि अगर इनकम बढ़ती है तो क्या होगा, demand आपकी अपने आप बढ़ती है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा एक्सेप्शन भी होता है, क्या है कि अगर किसी की इनकम बढ़ती है तो जो आपके इंफीरियर गुड्स हैं या फिर कह लें चीप गुड्स हैं, जो सस्ती चीज़ें हैं, उनकी डिमांड कम हो जाती है। कैसे? मान लेते हैं कि एक की सैलरी है बीस हज़ार रुपये, ठीक है, और ये चावल खाता है, एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, चावल खाता है, वो चावल है पचास रुपए पर केजी वाला ये चावल खा रहा है, ठीक है। आज को एक ही सैलरी बढ़ के हो जाती है चालीस हजार रुपये, तो अब ए पचास रुपए किलो वाला चावल नहीं खाएगा, अब ए क्या खाएगा, अब ए खाएगा सौ रुपए किलो वाला चावल खाएगा। मतलब जो सस्ती वस्तुएं हैं उनकी डिमांड कम हो जाएगी, जो महंगी वस्तुएं हैं उनकी डिमांड बढ़ जाती है इनकम बढ़ने से। और यही इनकम अगर कम हो जाए, ए की इनकम बीस हज़ार से कम होकर दस हज़ार पे हो जाए, तो पचास रुपए किलो वाला चावल छोड़ करके वो चालीस रुपए किलो वाला चावल खाने लगेगा। मतलब सस्ती जो वस्तुएं होंगी उनकी डिमांड बढ़ जाएगी, महंगी जो वस्तुएं होंगी उनकी डिमांड कम हो जाएगी। तो ये इनकम का इफेक्ट पड़ता है डिमांड के ऊपर। फिर आते हैं changes in the price of related goods, कि रिलेटेड गुड्स के अगर प्राइस चेंज होंगे तो भी उसका प्रभाव पड़ता है। और रिलेटेड गुड्स कैसे हो सकते हैं, या तो वो सब्सटीट्यूट गुड्स होंगे या फिर वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होंगे। अब दोनों का मतलब समझिएगा। सब्सटीट्यूट गुड्स का मतलब क्या होगा, जो एक दूसरे को स्थानापन्न कर दें। स्थानापन्न का मतलब क्या होगा कि जैसे हम एक कॉमन सा एग्जांपल लेते हैं टी का और कॉफ़ी का, ठीक है। तो अगर टी और कॉफ़ी है, ठीक, तो ये एक दूसरे के क्या हैं, स्थानापन्न हैं, ये सब्सटीट्यूट हैं, दोनों ही क्या हैं, हॉट ड्रिंक्स हैं जिनको हम पी सकते हैं। तो अगर चाय की कीमत में बढ़ोतरी हो गई, चाय की कीमत बढ़ जाती है, तो लोग अपने आप कॉफ़ी पे स्विच हो जाएंगे, क्योंकि चाय की कीमत कॉफ़ी से ज़्यादा हो गई, बढ़ गई, तो लोग कहेंगे कि चाय नहीं पियेंगे हम कॉफ़ी पियेंगे। अगर शुरुआत में दोनों की कीमत सेम है तो उस केस में अगर चाय की कीमत आपकी कम हो जाती है तो जो कॉफ़ी पॉइंट पीने वाले लोग होंगे वो भी चाय पीने वाले लोगों में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि चाय अब कम मिल रही है। अगर मान लें दस रुपये, दस रुपये शुरुआत में है, शुरुआत में चाय की कीमत दस रुपये, दस रुपये कॉफ़ी की भी थी। अब अगर चाय की कीमत बढ़ के पंद्रह रुपये हो जाती है तो कुछ लोग, सब नहीं, कुछ लोग तो कॉफ़ी पे चले जाएंगे, कॉफ़ी पीने वाले लोगों में शामिल हो जाएंगे। मान लेते हैं शुरुआत में दोनों में पचास पचास लोग थे, कॉफ़ी पीने वाले भी चाय पीने वाले भी। अब कितने हो जाएंगे, अब चाय पीने वाले लोग हो जाएंगे आपके चालीस और कॉफ़ी पीने वाले हो जाएंगे साठ। ओके, दस लोग ट्रांसफर हो गए, कुछ लोग बचे रहेंगे क्योंकि टेस्ट और प्रेफरेंस से कोई चीज़ होती है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों की वजह से कुछ लोग अभी भी टिके रहेंगे जो इस इनकम ग्रुप में आते होंगे कि अभी भी इसको अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर कॉफ़ी की कीमत आपकी बढ़ करके बीस रुपये हो जाती है तो अब क्या होगा, कॉफ़ी पीने वाले लोग शिफ्ट होंगे और कॉफ़ी पीने वाले लोग अब मान लेते हैं चाय पीने वाले सत्तर हो जाएंगे तो कॉफ़ी पीने वाले अब कितने बचेंगे, तीस ही बचेंगे। तो ये आपका प्रभाव पड़ता है सब्सटीट्यूट गुड्स का। सब्सटीट्यूट का मतलब ही होता है आपके स्थानापन्न वस्तुएं, मतलब जो एक दूसरे को एक दूसरे से स्थानापन्न कर दें। मतलब जैसे आप अगर कोल्ड ड्रिंक में देखें, पेप्सी और कोका कोला एक जैसी ही ड्रिंक्स हैं, दोनों की लगभग एक कीमतें हैं। तो अगर किसी एक ही प्राइस में आपकी बढ़ोतरी होती है तो लोग दूसरे पे अपने आप शिफ्ट हो जाते हैं, बस टेस्ट और प्रेफरेंस वाले लोग थोड़ा सा बचे रहते हैं।
फिर दूसरा आता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का मतलब क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स कहेंगे, जैसे बहुत अच्छा एग्जांपल दिया जाता है कार और पेट्रोल का। मतलब कार अकेले नहीं चल सकती, उसको पेट्रोल की जरूरत पड़ेगी और पेट्रोल अकेले नहीं जा सकता, वो कार में पड़ेगा तो ही उसका काम हो पाएगा। मतलब दोनों एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट है, कोई स्वतंत्र अकेले कुछ नहीं कर सकता है। तो ये क्या होता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में कि अगर कार की कीमत बढ़ रही है आपकी, या ऐसे कह लें पेट्रोल की कीमत अगर आपकी बढ़ेगी तो कार की demand अपने आप कम हो जाएगी। कैसे कम हो जाएगी कि कार पेट्रोल के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर पेट्रोल आज मिल रहा है, मान लेते हैं साठ रुपए में है, एक्चुअल कीमत मुझे पता नहीं है, अपने से ही बता रहा हूँ, साठ रुपए में है, और अब पेट्रोल की कीमत बढ़ करके एक सौ साठ रुपये हो जाती है, तो जो लोग अभी गाड़ी खरीदने वाले होंगे ना, वो भी सोचेंगे यार एक सौ साठ रुपये का पेट्रोल मिलेगा पर लीटर में, काम नहीं चल पाएगा, इससे सस्ते में हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर लेंगे, तो वो कार की demand को कम कर देंगे। ठीक है, ये आपका प्रभाव पड़ता है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के केस में कि एक वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है और घटती है, यही पेट्रोल की कीमत अगर साठ रुपए की जगह बीस रुपए हो जाए तो सभी लोगों, लोग अपने पास गाड़ी खरीद लेंगे कि यार बीस रुपए लीटर पेट्रोल मिल रहा है, इससे सस्ता क्या होगा, हम बहुत आसानी से कहीं भी जा सकते हैं, इससे सस्ता तो और कुछ हो नहीं सकता है, तो उसकी demand अपने आप ही क्या होगी, बढ़ जाती है, कार की demand बढ़ जाएगी। मेरे ख्याल से दोनों आपको समझ में आया होगा। फिर देखिए चौथा, यहाँ पे पांचवा फैक्टर क्या है, the number of consumers in the market. हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस भी मार्केट में आप हैं उसमें कंज्यूमर्स कितने हैं, ये भी डिपेंड करता है कि किसी वस्तु की demand कैसी होगी। और कई बार इसे जैसे लिखा है द नंबर ऑफ कंज्यूमर, तो इसे हम दूसरे टर्म में टाइप ऑफ कंज्यूमर भी कह सकते हैं। कैसे? एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं कि अगर मैं किसी भारत के एक गांव में चला जाता हूं, ठीक है, एक जो भी हमारा गांव है उसमें कहीं चला जाता हूं और वहां पर जा कर के मैं एक मर्सिडीज़ का शोरूम खोलता हूं इस फिराक में कि लोग उसे खरीदेंगे, ठीक है, तो ऐसा बहुत कम ही होगा कि वहां पे कोई मर्सिडीज़ खरीदने वाला व्यक्ति मुझे मिलेगा। ओके, क्यों? क्योंकि वहाँ का जो रहन सहन है, चाल चलन है, वो सब कोई लग्जीरियस लाइफ नहीं है। लोग अपना पेट भरने के लिए कमाते हैं, खाते हैं, दो वक्त की रोटी मिले यही बहुत है उनके लिए। तो वहाँ पे उसकी demand क्या होगी, बिल्कुल भी कोई demand नहीं है और बहुत कम demand होगी। तो टाइप ऑफ कंज्यूमर वहाँ पे कैसा है, लो इनकम लेवल का है, मिडिल क्लास है या लोअर मिडिल क्लास है, ठीक है, या पुअर लोग वहाँ पे हैं, तो वहाँ पे अगर मैं चालीस लाख की मर्सिडीज बेचने जाऊँगा तो कोई नहीं लेगा। ठीक इसी तरह अगर इसका उल्टा मैं करूँ, आ करके दिल्ली में मैं चूरन अगर बेचता हूँ एक रुपए का, तो वो भी लेने वाला मुझे कोई नहीं मिलेगा अगर मैं दिल्ली के किसी पॉश इलाके में जाता हूँ तो। क्यों? क्योंकि यहाँ की लाइफ स्टाइल कहीं ज़्यादा है, लग्जीरियस है, हो सकता है कोई मुझे पूछे ही नहीं, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ें आपकी डिपेंड करती हैं कि आपका कंज्यूमर कैसा है और नंबर ऑफ कंज्यूमर्स कैसे हैं। आप जिस मार्केट में अपना व्यापार कर रहे हैं तो उस वस्तु की demand टाइप ऑफ कंज्यूमर और नंबर ऑफ कंज्यूमर दोनों पे डिपेंड करती है। छठा क्या है, changes in the propensity to consume. Propensity का मतलब क्या होगा हिंदी में, झुकाव।
मतलब कि आप कंज्यूम करने के प्रति आपका कैसा झुकाव है वो डिफाइन करेगा कि demand कितनी होगी वस्तुओं की। मतलब क्या है इसका कि अगर इनकम आपकी कांस्टेंट रहे, आपकी इनकम में कोई बढ़ोतरी नहीं है, ए को अगर ले लेते हैं, ए कितना कमा रहा है, ए की इनकम है बीस हजार रुपये, तो इनकम में ना तो कुछ कम हुआ है ना तो ज़्यादा हुआ है। ए बीस हजार रुपये में से सोलह हजार रुपये खर्च करता है, इतना वो स्पेंड करता है, और चार हजार रुपये वो अपना सेव करता है, चार हजार रुपये बचाता है। मतलब सोलह हजार रुपये वो कंज्यूम करने पे खर्च कर रहा है कुछ ना कुछ गुड्स और सर्विसेज को। तो अगर इसमें चेंज आता है कि वो अब सोच रहा है कि नहीं अब मुझे बचाना ज़्यादा है, मान लेते हैं कोई उसके दिमाग में कोई आ जाता है demand की अब मुझे आगे चल के इस वस्तु को खरीदने की ज़रूरत पड़ती है इसलिए मुझे सेविंग ज़्यादा करनी होगी, तो इस हिसाब से अगर वो बचाने की तरफ ज़्यादा झुकाव उसका हो जाता है, कंज्यूम करने की तरफ उसका झुकाव कम रहेगा, तो अब क्या करेगा, बीस हज़ार रुपये में कोई बदलाव नहीं आया, अब वो केवल चौदह हज़ार रुपये खर्च करेगा और छः हज़ार रुपये अपना बचाएगा। तो अपने आप ही आप समझ जाएंगे क्या कि demand में क्या आई होगी, कमी आएगी, क्योंकि अब चौदह हज़ार रुपये ही खर्च कर रहा है वो। ठीक इसी का उल्टा भी हो सकता है कि अगर उसका झुकाव खर्च करने की तरफ ज़्यादा बढ़ जाए, वस्तुओं को कंज्यूम करने की तरफ ज़्यादा बढ़ जाए, तो अपने खर्च को बढ़ा सकता है और इसी बीस हज़ार के खर्च को में वो दो हज़ार रुपये बढ़ा देगा, अठारह हज़ार रुपये खर्च करेगा और केवल दो हज़ार रुपये बचाएगा। मतलब कि बीस हज़ार रुपये कहीं नहीं जा रहे हैं, वो एकदम फिक्स हैं। जो भी व्यक्ति है, जो भी पर्सन है, जो भी कंज्यूमर है, उनकी अगर प्रोस्पेंसिटी अगर चेंज होती है, उनका झुकाव अगर चेंज होता है, तो उसके हिसाब से भी demand आपकी वेरी करेगी। तो ये हैं आपके छह मेन डिटर्मिनेंट्स demand को लेकर के। मेरे ख्याल से आपको सब समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं, देखते हैं काइंड्स ऑफ demand. Demand कितने आपके काइंड्स हैं। एक होती है प्राइस demand, एक होती है इनकम demand, एक होती है क्रॉस demand और एक होती है डायरेक्ट demand. जनरली हम तीन को देखते हैं, प्राइस, इनकम और क्रॉस demand को। डायरेक्ट demand अभी मैं आपको आगे बताऊंगा जब टाइप्स ऑफ demand में, तो उसमें आपको डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं प्राइस demand. इसका मतलब क्या होता है प्राइस demand का? तो प्राइस demand का मतलब है कि price demand refers to the different quantities of commodity और services which consumers will purchase at a given time and at a given price, assuming other things remaining the same. मतलब प्राइस को छोड़ करके बाकी सारी चीजें अगर सेम हैं तो कोई भी अगर कंज्यूमर है वो किसी भी वस्तु को या अलग-अलग वस्तुओं को अलग-अलग समय पे उनकी जो अलग-अलग कीमतों पे खरीदता है, वही क्या होती है, उनकी प्राइस demand होती है। मतलब और सारी चीज़ें सेम आपकी रहेंगी और कुछ नहीं बदल रहा है, केवल प्राइस में अगर चेंज हो रहा है उसके हिसाब से जो भी demand चेंज होती है उसे हम कहते हैं प्राइस demand कहेंगे।
तो यहाँ पे देखिए क्या है, price demand has inverse relation with the price, जैसा हम सबने अभी पहले से ही देखा हुआ है। As the price of commodity increases the demand falls, as the price decreases demand rises. ये सारी चीजें हम पहले से ही देख चुके हैं और पता है। अगला चलते हैं, इनकम demand क्या है। Income demand refers to the different quantities of commodity और services which consumers will buy at different levels of income, assuming other things remaining constant. मतलब इनकम demand हम तब कहेंगे जब किसी कंज्यूमर के इनकम में बदलाव आए, चाहे वो कम हो चाहे ज़्यादा हो, इनकम में कुछ ना कुछ बदलाव आए, बाकी चीज़ें अगर स्थिर रहें, फिर जो आपकी demand चेंज होती है इनकम में बदलाव की वजह से, वो आपकी होगी इनकम demand. जैसा अभी मैंने आपको पहले ही बताया था। और यहाँ भी देखिए क्या लिखा है, the demand of inferior और cheap goods is inversely related with the income. मैंने आपको बताया था कि अगर इनकम बढ़ेगी तो पचास रुपए की जगह वो सौ रुपए का चावल खाएगा, और अगर उसकी इनकम कम होगी तो पचास रुपए की जगह वो चालीस रुपए का चावल खाएगा। ठीक है, ये आपका क्या होता है, एकदम इन्वर्सली रिलेटेड होता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, इंफीरियर गुड्स का मतलब क्या है कि जब आपकी demand बढ़ेगी तो जो सस्ती वस्तुएं होंगी उन्हें आप कम खरीदेंगे, तो आप और अच्छी अच्छी वस्तुएं खरीदेंगे जिनकी प्राइस और अच्छी हो, क्योंकि आप उन्हें अब खरीदने में सक्षम हो पाए हैं, आपके पास एबिलिटी है उनको पे करने की। और जब आपकी इनकम कम होगी तो आप सस्ती वस्तुओं की तरफ बढ़ेंगे, तब आप महंगी वस्तुओं को छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि आपकी एबिलिटी नहीं है। विलिंगनेस हो सकती है, आपकी डिजायर हो सकती है, लेकिन आपकी एबिलिटी नहीं है कि आप उनका प्राइस पे कर सकें। फिर नेक्स्ट देखते हैं क्या है क्रॉस demand. क्रॉस demand का मतलब क्या है, when the demand of the commodity depend not on its price but on the price of the other related commodities, it is called cross demand. Here we take closely connected related goods which are substitute for one another. तो यहाँ पे बताने का मतलब क्या है, क्रॉस demand क्या है कि जब किसी वस्तु की demand उसकी अपनी प्राइस के ऊपर ना होकर के दूसरे उसके जो सब्सटीट्यूट हैं उसकी प्राइस के ऊपर डिपेंड करे तो उसे हम कहेंगे क्रॉस demand. जैसा भी मैंने आपको टी और कॉफ़ी वाला एग्जांपल दिया था वही आपका है। अब यहाँ पे देखिए क्या है, टी और कॉफ़ी मान लेते हैं दस दस रुपए में बिक रहे हैं। अगर कॉफ़ी आपकी बीस रुपए में बिकने लगेगी तो ये जो यहाँ के जो पीने वाले हैं, कॉफ़ी पहले पीने वाले हैं, वो अपने आप ही टी की तरफ इंटेंड हो जाएंगे, टी पीने वालों में शामिल हो जाएंगे। टी की कीमत में कोई परिवर्तन नहीं है, लेकिन अब इसकी demand क्या हो गई, बढ़ गई। तो यहाँ पे यही बताने की क्या कोशिश की जा रही है कि जब demand आपकी जो वस्तु है उसकी कीमत के ऊपर ना निर्भर होकर के उसका जो सब्सटीट्यूट है या फिर जो रिलेटेड गुड है उसकी कीमत के ऊपर डिपेंड रहेगी तो उसे हम कहेंगे क्रॉस demand. ओके, मेरे ख्याल से समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं और देखते हैं टाइप ऑफ demand. अब टाइप ऑफ demand में यहाँ पे बहुत सारे आपके demand है और इनके बीच का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। जैसे इंडिविजुअल और मार्केट demand क्या है, ऑर्गेनाइजेशन एंड इंडस्ट्री demand किसे कहते हैं, ऑटोनॉमस एंड डेराइव्ड demand का मतलब क्या है, short term and long term demand का मतलब क्या है, जॉइंट और राइवल का मतलब क्या है। इनमें इंपॉर्टेंट कौन से हैं, इंडिविजुअल, एक ऑर्गेनाइजेशनल, ऑटोनॉमस और ये ज्वाइंट एंड राइवल demand. ये आपका short term and long term थोड़ा सा मतलब बहुत ही ज़्यादा जनरल है, तो बहुत आसानी से आप समझ सकते हैं इसका मतलब क्या है। शॉर्ट टर्म demand और लॉन्ग टर्म demand में क्या डिफरेंस है कि अगर किसी वस्तु की demand केवल कम समय, जैसे अगर मैं कह दूं कि इसका स्वेटर को अगर ले लेता हूं, जैकेट्स को ले लेता हूं, तो इसकी demand केवल एक सीजन तक ही सीमित है, तो शॉर्ट टर्म demand होती है इसकी। लॉन्ग टर्म demand की अगर मैं बात करूं तो लॉन्ग टर्म demand का मतलब क्या होगा, जो बहुत सालों तक की आपकी demand को कैरी कर सकता है वो आपकी लॉन्ग टर्म demand के अंतर्गत रखा जाएगा। अगर मैं कह दूं प्राइस ऑफ मिल्क, तो मिल्क की जो कीमत है वो कोई शॉर्ट टर्म demand में नहीं आएगी, वो लॉन्ग टर्म demand के अंतर्गत आएगी। इसी तरह यहाँ पे एक सिंपल सी चीज़ है, ऑर्गेनाइजेशन एंड इंडस्ट्री demand का मतलब होगा किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की, मतलब वो किसी स्पेसिफिक इंडस्ट्री से रिलेटेड होगा, उसकी टोटल demand से है। मतलब अगर एग्जांपल जैसे देना चाहूँ मैं किसको दे सकता हूँ, चलिए जैसे बहुत फेमस होता है क्या, जैसे मोबाइल इंडस्ट्री को अगर मैं ले लूँ तो पूरे मोबाइल जितनी भी आपकी कंपनीज हैं उन सब की जो demand होगी वो इंडस्ट्री demand के अंतर्गत आएगी, कह देंगे वो मोबाइल की demand है आपकी, टोटल मोबाइल कितने, चाहे वो किसी भी कंपनी का होगा। जबकि ऑर्गेनाइजेशन demand का मतलब क्या होगा कि स्पेसिफिक कौन सी कंपनी का वो मोबाइल है, अगर वो मोटोरोला का है तो उसके अंतर्गत केवल मोटोरोला का बना हुआ मोबाइल आएगा और कोई नहीं आएगा, तो ये क्या होगी, ऑर्गेनाइजेशन demand होगी। ठीक है, दोनों में मतलब समझ रहे होंगे। ये आपका क्या है, सुपर सेट है इंडस्ट्री demand, और ऑर्गेनाइजेशन demand उसका सब सेट है। ओके, बाकी के और हैं उनको देखते हैं, जैसे इंडिविजुअल और मार्केट demand का मतलब क्या होता है। इंडिविजुअल demand का मतलब क्या है, means the quantity demanded by an individual consumer at a various prices at a given point of time. मतलब किसी भी वस्तु की जो भी आपकी मांग है किसी इंडिविजुअल कंज्यूमर को लेकर के अलग-अलग कीमतों पे, किसी अलग-अलग आपके टाइम पीरियड पे, वो क्या कहलाएगी, आपकी इंडिविजुअल demand कहलाएगी। आइसक्रीम का एग्जांपल अगर मैं ले लेता हूँ, ठीक है, आइसक्रीम ले लेता हूँ एग्जांपल के तौर पे, तो ये मान लेता हूँ है ए। अगर आइसक्रीम पाँच रुपए की है तो ये चार आइसक्रीम खरीदता है। अगर यही आइसक्रीम दस रुपए की हो जाती है सेम आइसक्रीम, तो ये तीन आइसक्रीम खरीदता है। पंद्रह रुपए की हो जाती है तो दो आइसक्रीम खरीदता है। ठीक है, यही ए। तो ये क्या है, इसकी इंडिविजुअल demand है कि प्राइस जैसे जैसे बढ़ती जा रही है इसने कम करता गया। ओके, अब यही अगर मैं एक और पर्सन की बात करूं बी के लिए आइसक्रीम की कीमत को लेकर कैसे एक ग्राफ बनाता हूं, तो क्या होगा, बी मान लेता हूं पाँच रुपए अगर कीमत है तो बी आइसक्रीम खरीदता है दस, और अगर दस रुपए कीमत होती है तो ये खरीदता है पाँच, पंद्रह रुपए कीमत होती है तो ये खरीदता है एक। ओके, ये क्या है, बी के लिए ग्राफ है। ओके, तो ये क्या है, दोनों की इंडिविजुअल demand है कि अलग-अलग कीमत पे वो कितना कैसे खरीदेंगे, ये इनकी demand बता रही है आइसक्रीम को लेकर के। मार्केट demand का मतलब क्या है, means the total quantity demanded by all the buyers at a various prices.
मतलब समझिए कि टोटल demand क्या होगी कि जितने भी कंज्यूमर्स हैं, इसी आइसक्रीम को लेकर के अगर मैं कहूँ इंडिविजुअल demand तो ए के लिए अलग होगी, बी के लिए अलग होगी। लेकिन अगर मैं कहूँ आइसक्रीम की मार्केट demand क्या होगी, तो अब आइसक्रीम की मार्केट demand देखिएगा क्या होगी। पाँच रुपए की कीमत पे कितनी आइसक्रीम बिक रही है, चार प्लस दस कितनी, चौदह आइसक्रीम। दस रुपए की कीमत पे कितनी बिक रही है, तीन प्लस पाँच कितनी, आठ। और पंद्रह रुपए की कीमत पे कितनी बिक रही है, दो प्लस एक, तीन आइसक्रीम। ये क्या है, आइसक्रीम की मार्केट demand है। मेरे ख्याल से अब आप समझ गए होंगे। ये क्या है, इंडिविजुअल demand है ए की बी की, और मार्केट demand क्या है, जितने भी ए बी सी डी जितने भी कंज्यूमर होंगे अलग अलग प्राइस पे टोटल demand कितनी है, ये क्या आएगी, मार्केट demand के अंतर्गत आएगी। नेक्स्ट देखते हैं ऑटोनॉमस और डेराइव्ड demand का मतलब क्या होता है। ऑटोनॉमस demand का मतलब refers to the demand for product which is wanted for itself. मतलब किसी वस्तु की जो वांट है वो अपने द्वारा ही उत्पन्न हो रही है, उसी वस्तु के द्वारा ही उत्पन्न हो रही है, तो उसे हम कहते हैं ऑटोनॉमस demand. ठीक है, जैसे अगर आपका मन है तो आपको ज़रूरत है तो आप मोबाइल फ़ोन खरीद ले रहे हैं, तो ये आपकी ज़रूरत है कि आपके पास मोबाइल फ़ोन नहीं है, आपको यूज़ करना है तो आप मोबाइल को खरीद रहे हैं वो, और आप किसी चीज़ से प्रभावित नहीं हुए, ना तो कोई ऐसा चीज़ है जहाँ से मोबाइल की मांग डिराइव हुई है। जबकि डेराइव्ड demand का मतलब क्या होता है, जो किसी और वस्तु की वजह से उत्पन्न होती है demand, उसे कहते हैं डेराइव्ड demand. ऑटोनॉमस demand को ही हम डायरेक्ट demand भी कहते हैं। जो डायरेक्ट demand मैंने आपको बताया था, इसी को हम डायरेक्ट demand कहते हैं, जो कंज्यूमर खुद खरीदता है डायरेक्ट। डेराइव्ड demand का मतलब क्या है कि जो किसी और वस्तु के ऊपर डिपेंडेंट होती है उसे हम कहते हैं डेराइव्ड demand. जैसे यहाँ पे लिखा है for instance the demand for a plot is direct demand, कि अगर आप कोई प्लॉट खरीदते हैं मतलब जमीन खरीदते हैं तो डायरेक्ट demand है, but the demand for cement, bricks, iron and steel etc needed for construction of a house is derived demand. कि घर बनाने के लिए आपको सीमेंट, ईंट, स्टील, आयरन, इन सब की जो भी जरूरत होगी, ये क्या होगी, डेराइव्ड demand होगी। और डेराइव्ड demand आपकी डायरेक्ट demand के ऊपर डिपेंडेंट होगी, क्योंकि अगर आपके पास प्लॉट नहीं होगा तो आप ये सारी चीज़ें खरीद करके नहीं लाएंगे, लेकिन आप जब प्लॉट खरीदेंगे और घर बनवाना होगा तो आपको इन सारी चीज़ों की जरूरत जरूर पड़ेगी। ठीक है, मेरे ख्याल से समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट हम देखते हैं ज्वाइंट एंड राइवल demand. ये क्या होते हैं, ज्वाइंट demand का मतलब क्या है, when two goods are used together to satisfy a particular want they are said to be jointly demanded. कि जब दो वस्तुएं या दो से अधिक वस्तुएं किसी एक ही demand को पूरा करने के लिए उपयोग में लाई जाएं तो जॉइंटली demand या जॉइंट demand के अंतर्गत आएंगे। जैसा भी हमने प्लॉट वाला एग्जांपल लिया कि अगर आपको घर बनाना है तो आपको लेबर की भी जरूरत पड़ेगी, कैपिटल की भी जरूरत पड़ेगी, सीमेंट की भी जरूरत पड़ेगी, तो ये सब क्या है, ये सारी चीजें एक घर बनाने के लिए ही चाहिए आपको, तो ये क्या कहलाएंगी, ज्वाइंट demand कहलाएगी। जबकि यहाँ पे राइवल demand का मतलब क्या है, refers to the case of product which is demanded for two or more purposes, कि अगर किसी प्रोडक्ट की demand एक से अधिक या दो से अधिक पर्पस के लिए होगा तो उसे हम कहेंगे राइवल demand. राइवल demand का मतलब क्या है? जैसे अगर मैं बात करता हूँ लेबर की या फिर सीमेंट की, तो लेबर का प्रयोग जैसे आप कर रहे हैं या फिर सीमेंट का प्रयोग अगर आप कर रहे हैं तो वो आपका इंडस्ट्रियल तौर पे भी आपका यूज़ होता है, लेबर भी आप यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारे लोग और भी यूज़ कर रहे होंगे। मान लेते हैं जिस इलाके में आपको घर बनाना है वहाँ पे सरकारी कोई प्रोजेक्ट आ जाता है जिसमें पर डे के हिसाब से छः सौ रुपये मजदूरी दी जा रही है, आपने मजदूर लाए हैं चार सौ रुपये पे, सरकारी प्रोजेक्ट आ जाने की वजह से वही उतने ही लोग तो होंगे, तो वो क्या करेंगे, आपके यहाँ काम क्यों करेंगे, वो जाकर के उस प्रोजेक्ट में काम करेंगे। तो इसकी वजह से क्या होगा, फिर आपको भी इनकी demand बढ़ानी होगी, इनके प्राइस को इंक्रीज करना होगा। तो ये क्या कहलाएगी, राइवल demand. मतलब एक ही लेबर है, वो आपसे भी कनेक्टेड हों और सरकारी जो प्रोजेक्ट होगा उससे भी कनेक्टेड होंगे, तो इसे कहेंगे हम राइवल demand. तो ये आपके क्या है, जॉइंट एंड राइवल demand. मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। इसी में एक छोटा सा और टॉपिक होता है, एक जैसे होता है इलास्टिसिटी ऑफ demand क्या होती है, वो अभी मैं कवर नहीं कर रहा हूँ। इसी में एक टॉपिक होता है आपका जिसे हम कहते हैं चेंज इन demand. एक मतलब डिफरेंस पूछा जा सकता है कभी भी, कहते हैं चेंज इन demand, और एक होता है आपका चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है, चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड, इनमें फर्क क्या होता है ये बताने के लिए कभी-कभी पूछा जा सकता है। तो इसका मतलब क्या होता है, चेंज इन demand का मतलब होता है कि अगर प्राइस को हम फिक्स कर दें, बाकी चीज़ों में अगर वेरिएशन होता है, जैसे इनकम हो गया, टेस्ट प्रेफरेंस हो गया, जो मैंने डिटर्मिनेंट्स आपको बताए, उनमें अगर कोई बदलाव होता है, उसकी वजह से अगर demand में कम, कमी होती है या बढ़ोतरी होती है, तो वो चेंज इन demand में गिना जाता है। चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड में क्या होता है कि बाकी सारी चीज़ें फिक्स होती हैं, प्राइस की वजह से अगर demand में कमी होती है या अधिकता होती है तो उसे हम चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड में गिनते हैं। तो ये होता है दोनों के बीच में बेसिक सा डिफरेंस। तो इस video में बस इतना ही। मैंने आपको कोशिश की कि demand थ्योरी को आसानी से सिंपल भाषा में समझा सकूं, सिंपल एग्जांपल्स के थ्रू, जिससे आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए और आप उसे अपनी जनरल लाइफ से आसानी से रिलेट कर पाएँ। और आपको ये भूलेगा नहीं, कुछ भी याद नहीं करना है, आपके आसपास की जो घटनाएं हैं उन्हीं को लेकर के मैंने आपको समझाया है। तो video अगर पसंद आया, मेरा प्रयास पसंद आया, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, जिससे मुझे पता चल सके कि आपको ये पसंद आया है। और अगर video पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये video पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाभान्वित हो सकें। तो इस video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट video में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहेगी। तो have a nice day and bye.